हम जैसे बुक्स पढ़ते हैं, पुस्तकें पढ़ते हैं, तो अगर हम पुस्तकें पढ़ने से हमें ज्ञान मिलेगा या किसी Guru से हम कोई वचन सुनते हैं तब हमको ज्ञान मिलता है, दोनों में कोई डिफरेंस है या इजी वे क्या है, पुस्तकें पढ़ना या किसी Guru से सुनना?
या सो दोस्तों, इधर एक चीज़ है, सब लोग ये चीज़ मालूम होना ही है। When the student is ready, Guru will be ready. एक अच्छा सा ज्ञान प्राप्त होना है तो अब हम सब पहला अच्छा स्टूडेंट बनना है। Very good student, very sincere, very perfect. एक अच्छा स्टूडेंट बन गए तो तब अच्छा Guru भी मिलता है। और इधर हम सोचता है Guru किस प्रकार में मिलता है, एक इंसान को सोचता है Guru मतलब। एक्चुअली Guru मतलब इस टोटल सृष्टि एक Guru है हमके लिए, पूरा सृष्टि ही Guru है। यदि मैं अंदर से इच्छा से रेडी हो गया कुछ सीखने के लिए, कुछ पाने के लिए, ऑटोमेटिकली हर एक चीज़ मुझको Guru जैसा एक्ट करता है। वो इंसान के रूप में हो, नहीं है तो प्रकृति के रूप में हो। एकलव्य ने कैसा सिखा दिया ज्ञान, धनुर्धारी हो गया कैसा, उनका अंदर ये इच्छा सिर्फ पुतला रखकर Guru जी का, वो पुतला से वो सीख लिया। सो इधर ज्ञान सीखने के लिए क्या माध्यम है, मतलब हम ही है, हमारा इच्छा ही माध्यम जैसा काम करता है। When the demand is ready, product will come. अपने अंदर डिमांड चाहिए, कितना डिमांड हमारा अंदर चाहत रहता है, आग जैसा हमारा अंदर चाहत रहता है, उतना बड़ा Guru मिलता है अब हमको सिखाने के लिए। यदि वो बुक का माध्यम भी हो सकता है, एक इंसान का माध्यम भी हो सकता है, नहीं तो सृष्टि का माध्यम से भी कोई भी प्रकृति सिखाता है, एक पौधा भी सिखा सकता है हमको ज्ञान, when we are ready. Buddha भगवान को कैसा ज्ञान मिल गया, बौद्ध वृक्ष के नीचे। सो किधर से भी सीख सकता है। First we should become good student. मुझको क्या चाहिए, we should be very clear my dear friends. एक गुड स्टूडेंट होने के लिए we should be very clear. क्या है क्लियर मतलब, फर्स्ट what we want, क्या चाहिए हमको, ये चीज़ मालूम होना है, क्या चाहिए। और यदि ये चाहत को मैं रेडी हो गया ये लेने के लिए, राम जी को उनका Guru ने, वशिष्ठ जी ने बोलता है, क्या राम आप रेडी हो गया?
Are you ready to take these all things? आपको बहुत कुछ चाहत बोलता है, 16 इयर्स में आपको वैराग्य का बात बोल रहे, बट ये सब लेने के लिए, ये सब क्वेश्चंस को पाने के लिए are you ready? First prepare हो गया क्या? That is most important as a student. तब Guru अपने आप मिलता है। इधर रेडी होना मतलब बहुत लोग को डाउट आता है, अरे मुझको ये स्पिरिचुअलिटी पसंद है तब मैं रेडी हूँ। नहीं, ऐसा नहीं। रेडी मतलब 100% अंदर से रेडी होना मतलब first we should be clear हमको क्या चाहिए और इसमें मैं कितना तक खड़ा रहूँगी, क्योंकि स्पिरिचुअल पाथ इतना इजी नहीं रहता। छोटा 10th class exam के लिए पूरा साल भर प्रिपरेशन चल रहे हमारे, और यूनिट टेस्ट, असाइनमेंट्स, टीचर का टेस्ट, बहुत कुछ चल रहे हैं। और ये जीवन का मुक्ति का पद का एग्जामिनेशन है, तब इधर कितना प्रिपरेशन चलता है, कितना एग्जामिनेशंस देना पड़ता है, सबके लिए तैयार रहना।